Hello friends, welcome back to fun and chill. So दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ joker 2 movie के बारे में, जिसका पूरा नाम है joker folie à deux और ये मूवी इंडिया में 2 अक्टूबर को रिलीज़ हुई है। और वैसे भी अभी तो ये मूवी सिर्फ इंग्लिश में आई है, पर बहुत ही जल्द इस मूवी को हिंदी में भी रिलीज़ किया जाएगा। सो इसीलिए अगर आप सभी इस मूवी को हिंदी में थिएटर्स में देखना चाहते हैं तो आप लोग थोड़ा वेट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको joker 2 movie की स्टोरी जाननी है तो आप सब इस वीडियो को देख सकते हैं, क्योंकि आज की इस वीडियो में हमने joker 2 movie की पूरी कहानी को एक्सप्लेन किया है। सो आज की ये वीडियो काफ़ी कमाल की होने वाली है, इसीलिए आप सभी इसे एंड तक ज़रूर देखिए। अगर आप में से कोई भी हमारे चैनल को पहली बार देख रहा है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी ऑल पर सेट कर लीजिए, ताकि आप हमारे चैनल की कोई भी लेटेस्ट वीडियो मिस ना करें, ताकि आपसे हमारे चैनल की कोई भी लेटेस्ट वीडियो मिस ना हो। सो अब सारी बातों को साइड करते हुए आज की इस कमाल की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो इस मूवी की स्टोरी को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये joker 2 movie बेसिकली एक म्यूजिकल मूवी है, यानी कि इस मूवी में डायलॉग से ज़्यादा म्यूजिक का यूज़ हुआ है और इसीलिए मूवी के अंदर ऐसे बहुत सारे सीन्स हैं जहां पर सिर्फ और सिर्फ गाना गाया गया है और गाना गाकर ही उस पूरे सीन को समझाया गया है। लेकिन मैं आप सबके लिए उन सारे सीन्स को काफ़ी सिंपल तरीके से एक्सप्लेन करूंगी और बेसिकली मैं इस मूवी की स्टोरी पर फोकस करूंगी ताकि joker 2 movie के अंदर क्या-क्या हुआ है आपको ये पता लग जाए। बाकी इसके साथ ही joker 2 movie को लेकर जानने लायक बात ये भी है कि joker पार्ट 2 की स्टोरी ठीक वहीं से शुरू होती है जहां पर joker 1 खत्म हुई थी। सो इसीलिए joker 2 को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा ओवरव्यू दे देती हूँ ताकि आपको ये पता लग जाए कि joker की लाइफ में अब तक क्या-क्या हुआ है। इस मूवी के अंदर हमें जिसकी स्टोरी दिखाई गई है उसका नाम है आर्थर फ्लैग। आर्थर फ्लैग की बात करें तो जब वो पैदा हुआ था तब उसके माता-पिता ने उसे अबेंडन कर दिया था, यानी कि कहीं पर लावारिस छोड़ दिया था। और फिर इसीलिए आगे चलकर आर्थर को एक लेडी ने अडॉप्ट किया। लेकिन जिस लेडी ने आर्थर को गोद लिया था वो अपने बॉयफ्रेंड के साथ रहती थी और इसीलिए जब आर्थर थोड़ा सा बड़ा हुआ तब उस लेडी के बॉयफ्रेंड यानी कि आर्थर की मदर के बॉयफ्रेंड ने आर्थर को बहुत ज़्यादा मारा पीटा और वो उसे सेक्सुअली अब्यूज़ भी करता था। इसीलिए इन सब चीज़ों का आर्थर के दिमाग पर बहुत ही बुरा असर हुआ और आर्थर बहुत ही कम उम्र में ट्रॉमा फील करने लगा। लेकिन आर्थर की मदर जिसने उसे अडॉप्ट किया था वो ये सब कुछ देखकर और जानकर भी कुछ भी नहीं करती थी, बल्कि ये सब कुछ रोकने की बजाय वो आर्थर को ही समझाती थी। वो उसे बहलाने फुसलाने के लिए एक कहानी सुनाती थी, जिस कहानी में वो आर्थर से कहती थी कि आर्थर बेसिकली एक बहुत ही अच्छा कॉमेडियन है, इसीलिए आर्थर हमेशा दूसरों को हंसाता रहता है और आर्थर की वजह से उसके आसपास के सारे लोग बहुत खुश रहते हैं।
अब अपने साथ होने वाली चीज़ों की वजह से आर्थर बाकी बच्चों से थोड़ा सा अलग होने लगा, क्योंकि आर्थर के साथ जो भी चीज़ें हो रही थी उन सभी ने आर्थर को मेंटल ट्रॉमा में डाल दिया, जिस वजह से आर्थर अपनी उम्र के बाकी बच्चों से काफ़ी ज़्यादा चुप-चुप और शांत रहने लगा। लेकिन हाँ, अपने मेंटल ट्रॉमा की वजह से आर्थर को बचपन से अपनी माँ की बातें सच लगने लगी और आर्थर को अपने दिमाग में ये चीज़ बिलीव हो गई कि वो एक एक्चुअल में बहुत ही अच्छा कॉमेडियन है और वो दूसरों को हंसा सकता है। इसीलिए जब आर्थर बड़ा हुआ तब वो हमेशा सिर्फ एक कॉमेडियन बनना चाहता था और एक कॉमेडियन बनने की चाहत में ही आर्थर ने काफ़ी बार joker का काम भी किया। लेकिन जब आर्थर का दुनिया से सामना हुआ तब आर्थर के भोलेपन का फ़ायदा उठाकर बहुत से लोगों ने उसका इस्तेमाल किया। इसीलिए आर्थर को भी यह पता लगा कि ये दुनिया बहुत बुरी है और ये समाज जो कि सभ्य बनने का नाटक करता है उसका असली चेहरा बहुत घिनौना है। आर्थर को उसकी लाइफ में जो भी लोग मिले सब ने उसका मजाक उड़ाया, सब ने उसे सिर्फ परेशान किया, सब ने मिलकर आर्थर का इस्तेमाल किया और कई सारे लोगों ने तो आर्थर को पीटा भी। इसीलिए इन सारी चीज़ों की वजह से आर्थर ने अपने मन के अंदर एक दूसरी पर्सनैलिटी को डेवलप कर लिया। आर्थर की एक ऐसी पर्सनैलिटी जो कि उसकी पर्सनैलिटी से बिल्कुल डिफरेंट थी और आर्थर की यही दूसरी पर्सनैलिटी थी joker की। जिसके बाद हमने देखा था कि आर्थर फ्लैक एक बहुत ही इनोसेंट इंसान है जो कि हमेशा ही दूसरों के साथ बहुत ही अच्छा बर्ताव करता है। वो कभी भी किसी का बुरा नहीं सोचता। लेकिन वहीं दूसरी तरफ आर्थर की दूसरी पर्सनैलिटी यानी कि joker बिल्कुल भी इनोसेंट नहीं है। इसीलिए जो भी joker के साथ यानी कि आर्थर के साथ बुरा करता है उसको joker सजा देता है। फिर हमने ये भी देखा था कि जब joker की पर्सनैलिटी डेवलप हुई तब उसके बाद ही जिन भी लोगों ने आर्थर का मजाक उड़ाने की कोशिश की या उसे पीटने की कोशिश की, joker ने उन सबको मार दिया। लेकिन अब क्योंकि आर्थर फ्लेक के लिए ये एक्सप्लेन करना बहुत ज़्यादा मुश्किल था कि जितने भी मर्डर उसने किए हैं वो उसने नहीं बल्कि joker ने किए हैं, इसीलिए सारे मर्डर्स के लिए आर्थर को ब्लेम किया गया और उसे दोषी मानकर जेल में डाल दिया गया। सो इसीलिए अब joker 2 की स्टोरी आर्थर की जेल लाइफ से स्टार्ट होती है। यहाँ जेल में हम ये देखते हैं कि joker ने जिन 5 लोगों की हत्या की थी उसकी सज़ा यहाँ पर आर्थर को मिल रही होती है। यहाँ पर हम आर्थर की जेल लाइफ देखते हैं जहाँ पर आर्थर को बाकी सारे कैदियों के साथ रखा जाता है और जो उसके जेल में पुलिस ऑफिसर्स होते हैं वो भी आर्थर से बहुत ही बुरा बर्ताव करते हैं। लेकिन अब क्योंकि आर्थर एक बहुत ही इनोसेंट इंसान है इसीलिए वो किसी से कुछ भी नहीं कहता, वो किसी का बुरा नहीं चाहता है, लेकिन बाकी सब लोग उसे joker की तरह समझते हैं और वो उसे बुरा ट्रीट करते हैं। बट कोई ये नहीं समझ पाता कि आर्थर ने जो कुछ भी किया है वो उससे joker ने करवाया है। अब यहाँ पर जेल के अंदर आर्थर अपनी लाइफ जी रहा होता है, लेकिन फिर इसी जेल के अंदर उसे एक लड़की मिलती है जो कि होती है हार्ले क्विन। एंड इस कैरेक्टर को मूवी के अंदर प्ले किया है lady gaga ने।
हार्ले क्विन जब joker से मिलती है तब वो उसे बताती है कि वो उसे काफ़ी पसंद करती है, और वो इसीलिए क्योंकि जब joker ने लाइव टेलीविज़न के ऊपर एक इंसान की जान ली थी तब वो देखकर उसे बहुत ज़्यादा मज़ा आया था। वो joker को यानी कि आर्थर को ये भी बताती है कि उसने उस सीन को टोटल 20 बार देखा है। यहाँ पर आर्थर हार्ले क्विन से ये पूछता है कि आखिर वो इस जेल में क्या कर रही है, वो यहाँ पर कैसे आई, जिस पर हार्ले क्विन उसे ये बताती है कि जब वो छोटी सी थी तब तब से लेकर अब तक उसकी माँ उसे साइको कहती है, लेकिन उसके हिसाब से वो कोई साइको नहीं है, वो बिल्कुल ठीक है। वो बताती है कि वो अपने मॉम डैड से इतनी ज़्यादा परेशान हो गई थी कि जिस अपार्टमेंट के अंदर उसके मॉम डैड रहते थे उसने उस पूरे अपार्टमेंट को जला दिया और जलाकर अपने मॉम डैड को भी मार दिया। इसी वजह से उसे इस जेल के अंदर आना पड़ा। अब इसके आगे हम ये देखते हैं कि हार्ले क्विन और आर्थर एक दूसरे को काफ़ी पसंद करने लगते हैं, इसीलिए वो दोनों मिलकर एक दूसरे के साथ काफ़ी टाइम स्पेंड करते हैं। अब इसके आगे एक दिन हम ये देखते हैं कि जेल के सारे कैदियों को बिठाकर मूवी दिखाई जा रही होती है, लेकिन फिर उसी टाइम पर हार्ले क्विन वहाँ पर आग लगा देती है और उस पूरी बिल्डिंग को जला देती है, जिस वजह से वहाँ पर भगदड़ मच जाती है। पर उसी बात का फ़ायदा उठाकर वो joker यानी कि आर्थर का हाथ पकड़ती है और उसे अपने साथ जेल से भागने के लिए कहती है। अब ये बात सुनकर joker को भी काफ़ी अच्छा लगता है और फिर इसीलिए वो और हार्ले क्विन जेल से भागने की कोशिश करते हैं। सारे पुलिस ऑफिसर से बचते हुए वो लोग गेट के पास आ जाते हैं, लेकिन वहीं पर वो लोग पकड़े जाते हैं, जहां पुलिस ऑफिसर्स उन्हें पकड़ के पहले तो अलग करते हैं और फिर वो लोग आर्थर को बहुत ज़्यादा मारते हैं ताकि आर्थर आगे से ऐसी कोई हरकत ना करे। हालांकि इसके अगले दिन हार्ले क्विन आर्थर से मिलने आती है। वो आर्थर को ये बताती है कि जेल वालों ने उसे आज़ाद कर दिया है, क्योंकि बेसिकली उनका ऐसा कहना है कि अगर वो joker के साथ रहेगी तो वो और ज़्यादा ख़राब हो जाएगी और joker के साथ मिलकर वो आगे भी वहाँ से भागने की कोशिश करेगी, इसीलिए joker से अलग करने के लिए उन्होंने उसे आज़ाद कर दिया है। लेकिन जेल से निकलने के बाद भी हम ये देखते हैं कि हार्ले क्विन बहुत फ्रिक्वेंटली आर्थर से मिलने आती है। आर्थर भी हार्ले क्विन से मिलकर बहुत खुश होता है और फिर इसी दौरान आर्थर और हार्ले क्विन एक दूसरे से प्यार करने लगते हैं। बट इसी टाइम पर जेल के बाहर हम ये देखते हैं कि गौतम सिटी का जुडिशियल सिस्टम joker द्वारा किए गए सारे मर्डर्स के लिए आर्थर को जिम्मेदार मानता है और इसके लिए आर्थर को फांसी की सजा दी जाती है और ये बोला जाता है कि कुछ ही दिनों में आर्थर को फांसी देकर मार दिया जाएगा। लेकिन फिर इसी टाइम पर एंट्री होती है एक लेडी की, जो कि बेसिकली एक काउंसलर होती है। ये काउंसलर लेडी सीधा जेल आकर आर्थर से मिलती है और वो आर्थर से बात करते हुए उसे ये बताती है कि उसने आर्थर की सारी फाइल्स को पढ़ा है। वो ये भी जानती है कि आर्थर की लाइफ में अब तक क्या-क्या हुआ है।
वो आर्थर से कहती है कि मैं जानती हूँ कि तुम्हारे अंदर दो पर्सनैलिटीज़ हैं। पहली पर्सनैलिटी तुम्हारी खुद की, जो कि आर्थर है, और तुम्हारी दूसरी पर्सनैलिटी है joker की, और इसीलिए मैं ये जानती हूँ कि तुम बिल्कुल इनोसेंट हो और अब तक जो भी पांच मर्डर्स हुए हैं वो तुमने नहीं बल्कि joker ने किए हैं। फिर इसके लिए वो लेडी आर्थर की हेल्प करने की कोशिश करती है। वो आर्थर से कहती है कि वो इस बात को साबित करके रहेगी कि अब तक जो भी मर्डर्स हुए हैं वो तुमने नहीं बल्कि joker ने किए हैं और तुम यानी कि आर्थर बिल्कुल इनोसेंट हो, इसीलिए तुम्हें यहाँ जेल के अंदर नहीं बल्कि किसी हॉस्पिटल के अंदर रखा जाए और तुम्हारा इलाज किया जाए ताकि तुम बिल्कुल ठीक हो पाओ। फिर इसके लिए वो लेडी गौतम सिटी के कोर्ट के अंदर ये पिटीशन डालती है कि आर्थर फ्लैग को ऐसे सीधे मौत की सजा ना दी जाए, बल्कि उसके ऊपर एक ट्रायल चलाया जाए और उसे एक मौका दिया जाए ताकि वो अपने आप को बेकसूर साबित कर सके। फिर इसके आगे हम ये देखते हैं कि इस बात को गौतम सिटी के बहुत से लोग सपोर्ट करते हैं, और वो इसीलिए क्योंकि आप सबने joker वन के अंदर ये देखा ही होगा कि joker द्वारा किए गए मर्डर्स की वजह से पूरे गौतम सिटी के अंदर joker को बहुत ज़्यादा पॉपुलैरिटी मिलती है। बहुत सारे लोग joker का खुल के सपोर्ट करते हैं और इसीलिए यहाँ पर वही सारे लोग इस बात को सपोर्ट करते हैं कि joker को सीधे फांसी की सज़ा न दी जाए बल्कि उस पर ट्रायल चलाया जाए। अब क्योंकि आर्थर को बहुत से लोग सपोर्ट करते हैं, इसी कारण इन सब के प्रेशर में आकर गौतम सिटी का कोर्ट आर्थर को अलाउ करता है एंड वो आर्थर के ऊपर ट्रायल चलाकर उसे एक मौका देता है। इसके बाद ही वो काउंसलर लेडी आर्थर का केस लड़ती है और वो आर्थर को कोर्ट में रिप्रेजेंट करती है। लेकिन यहाँ पर आर्ग्यूमेंट्स के दौरान ही हम ये देखते हैं कि आर्थर या फिर यूं बोले joker पागलपंती करने लगता है। वो अचानक से चिल्ला चिल्ला कर कोर्ट के जज से बोलता है कि उसे अपनी वकील को फायर करना है। वो ये चाहता है कि वो अपने वकील को हटाकर अपना केस खुद लड़े। अब क्योंकि ये चीज़ कोर्ट के अंदर अलाउ होती है, इसीलिए कोर्ट का जज आर्थर की बात मान के उसके वकील को फायर कर देता है एंड वो आर्थर को ही मौका देता है कि वो अपना केस खुद लड़ सके। लेकिन अब क्योंकि आर्थर तो joker है, इसीलिए वो वहाँ पर पागलपंती करना शुरू कर देता है। वो अपने आर्ग्यूमेंट्स के अंदर सिर्फ उल्टी सीधी बातें करता है, क्योंकि as of course Arthur Fleck ना तो कोई लॉयर है और ना ही वो इतना कैपेबल है कि वो अपना केस लड़ सके। इसीलिए अपनी दिमागी बीमारी के चलते वो वहाँ पर बहुत सारी बकवास बातें करता है। सिर्फ यही नहीं बल्कि कोर्ट के अंदर वो इस बात को भी एडमिट कर लेता है कि उसने सिर्फ पांच लोगों को ही नहीं मारा है बल्कि उसने टोटल छः लोगों को मारा है, और वो छठा इंसान जिसे उसने मारा है वो है उसकी खुद की माँ, जिनको कि इसने हॉस्पिटल के अंदर मुंह पर तकिया रख के मार दिया था। फिर आर्थर फ्लैग की इन सारी बातों को सुनकर कोर्ट का जज और सारे जूरी मेंबर्स इस बात के कंक्लूजन पर आते हैं कि आर्थर फ्लैग जो कि joker है वो एक पागल इंसान है और उसी ने गौतम सिटी में छह लोगों की जान ली है।
इसीलिए आर्थर को दोषी डिक्लेयर कर दिया जाता है और उसे फांसी की सजा देकर मारने का हुक्म दिया जाता है। लेकिन हम ये देखते हैं कि कोर्ट का जज जैसे ही अपने जजमेंट को पास करता है, वैसे ही उससे पहले joker के जो सपोर्टर्स होते हैं वो कोर्ट पर अटैक कर देते हैं और एक गाड़ी के अंदर बम डालकर वो लोग उस गाड़ी को कोर्ट की दीवार से टकरा देते हैं, जिस वजह से बम ब्लास्ट होता है और कोर्ट फट जाता है। फिर इसके लिए joker के जो सपोर्टर्स होते हैं वो joker को कोर्ट के अंदर ढूंढते हैं। उन्हें joker वहीं पर मिलता है जो कि बहुत बुरी हालत में होता है, क्योंकि बम ब्लास्ट होने की वजह से joker को कई सारी इंजरीज होती हैं। लेकिन joker के सपोर्टर सीधा joker को उठाते हैं और उसे अपनी गाड़ी में डालकर वहां से निकल जाते हैं। रास्ते में वो लोग joker से कहते हैं कि वो लोग उसे फांसी की सजा नहीं होने देंगे, लेकिन जैसे ही वो लोग गाड़ी से थोड़ा आगे जाते हैं वैसे ही joker उनकी गाड़ी से उतरकर भाग जाता है और वो भागते भागते बहुत दूर आ जाता है। लेकिन फिर अचानक से पुलिस की गाड़ी joker को देख लेती है और इसीलिए वो joker यानी कि आर्थर फ्लैग को अरेस्ट कर लेती है। फिर इसके बाद आर्थर को फिर से उसकी जेल में वापस डाल दिया जाता है। लेकिन इसके बाद ही एक दिन जब आर्थर अपने सारे साथियों के साथ बैठा होता है तभी अचानक से उसके पास एक पुलिस वाला आता है। वो आर्थर से कहता है कि कोई उससे मिलने आया है, इसके लिए वो उसे बाहर बुलाता है। लेकिन जब ये सुनकर आर्थर वहां से आगे जाता है और वो एक कॉरिडोर में होता है, तब हम ये नोटिस करते हैं कि उस कॉरिडोर के अंदर आर्थर अकेला है। फिर उसी टाइम पर आर्थर के पास उसकी जेल का एक दूसरा कैदी आता है और वो आर्थर को पकड़ के उसके पेट में चाकू मारने लगता है और वो चाकू मार मार के आर्थर को मार देता है। और इस चीज़ को देखकर हमें ये रियलाइज़ हो जाता है कि शायद से पुलिस वालों ने मिलकर ही आर्थर को मरवा दिया है। बट यहाँ पर जैसे ही आर्थर यानी कि joker की मौत होती है वैसे ही ये मूवी ख़त्म हो जाती है। सो दोस्तों, ये था joker 2 movie का पूरा एक्सप्लेनेशन। आपको ये कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे एक और न्यू मूवी एक्सप्लेनेशन के साथ। Till then good bye.